गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आप सभी का shree VedGyan institute पर हम बहुत बहुत स्वागत करते हैं। और जैसा कि आपको मालूम है कि हम आपके सामने कोई नया अपडेट लाते रहते हैं, तो इसी कड़ी में हमने आपको एक नया अपडेट देने जा रहे हैं। और वो अपडेट है कि जो भी गवर्नमेंट स्कूल हैं उनकी जो भी 9वीं से लेके 12वीं तक की एग्ज़ाम होने वाली है, छः माह एग्ज़ाम होने वाली है, उसका पैटर्न क्या होगा। तो जी हाँ दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है कि ओपन बुक पैटर्न पर हो सकती है एग्ज़ाम सरकारी स्कूलों की। तो जो भी सरकारी स्कूल हैं उनकी जो छः माह की एग्ज़ाम है वो ओपन बुक पैटर्न पर हो सकती है। और यहाँ पर एक न्यूज़ निकल के आ रही है कि सहकारी हाई स्कूलों और हाई सेकेंडरी स्कूलों में 9वीं से 12वीं तक की छः माह परीक्षा को लेकर जो भी असमंजस की स्थिति बनी हुई थी वो अगले हफ्ते तक समाप्त हो सकती है। कॉलेजों की तर्ज पर विभाग ओपन बुक पैटर्न से यह परीक्षा आयोजित कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, जो शिक्षा विभाग है उसने एक प्रस्ताव पारित करके गवर्नमेंट के पास पहुंचा दिया है, पर गवर्नमेंट का अभी निर्णय आना बाकी है और ऐसा माना जा रहा है कि 3 नवंबर तक इस पर निर्णय आ सकता है कि जो भी सरकारी स्कूलों की एग्ज़ाम है वो किस पैटर्न पर होंगी। और स्कूल शिक्षा विभाग ने एक प्रस्ताव तैयार किया है और इस पर शिक्षकों और प्राचार्यों से राय भी ली जा रही है, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि कोरोना संक्रमण के कारण जो परीक्षाएं हैं जो नवंबर में होनी थी वे अभी परीक्षाएं संपन्न नहीं हो पाई हैं और स्कूल की जो पढ़ाई है वह भी जो है ज़्यादा तीव्र गति से नहीं चल रही है। तो इस वीडियो में हम आपको यही इन्फॉर्मेशन देना चाह रहे हैं कि एक प्रस्ताव जो है विभाग ने तैयार करके राज्य शासन को दे दिया है और राज्य शासन की स्वीकृति अभी इस पर आना बाकी है और हो सकता है कि 3 नवंबर को इस पर निर्णय आ सकता है। तो आप सभी से हम यही रिक्वेस्ट करते हैं कि आप की जो पढ़ाई है, आप जो मेहनत कर रहे हैं उसको इसी तरह से निरंतर करते रहिए और आपकी जो एग्ज़ाम है, छः माह की जो एग्ज़ाम है, है ना, वो कभी भी उसके ऊपर निर्णय गवर्नमेंट का आ सकता है। और जैसा कि आपको मालूम है कि यह एक अभी केवल प्रस्ताव भेजा गया है, इस पर फैसला आना बाकी है। तो आप सभी अपनी एग्ज़ाम्स की तैयारियों को आगे बढ़ाएं और यदि यदि आपको यह हमारा वीडियो पसंद आया है तो आप इस जानकारी को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। Thank you very much.